मैं पुष्पा महाराज, विभागाध्यक्ष hindi विभाग, Mahila College Dalmianagar. आज मैं BA part 3 की छात्राओं के लिए सिक्स्थ पेपर में आलोचना टॉपिक पर चर्चा करूंगी। Aalochna Ki Paribhasa, उसका स्वरूप और उसके, उसका उद्देश्य क्या है, उसकी आवश्यकता क्या है साहित्य में, उस पर चर्चा करूंगी। आलोचना के अर्थ को व्यक्त करने के लिए hindi में कई शब्द प्रचलित हैं। इनमें तीन विशेष प्रसिद्ध हैं: आलोचना, समालोचना और समीक्षा। आलोचना या समालोचना किसी वस्तु अथवा विषय की उसके लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए उनके गुण दोषों एवं उपयुक्तता का विवेचन करने वाली साहित्यिक विधा है। आलोचना शब्द लुच धातु से बना है। लुच का अर्थ है देखना। समीक्षा व समालोचना का भी यही अर्थ है। अंग्रेजी के क्रिटिसिज्म शब्द के समानार्थी रूप में आलोचना का व्यवहार होता है। संस्कृत में प्रचलित टीका, व्याख्या और काव्य सिद्धांत निरूपण के लिए भी आलोचना शब्द का प्रयोग किया जाता है। किंतु आचार्य रामचंद्र शुक्ल का स्पष्ट मत है कि आधुनिक आलोचना संस्कृत के काव्य सिद्धांत निरूपण से स्वतंत्र चीज़ है। किसी साहित्यिक रचना की अच्छी तरह परीक्षा करके उसके रूप, गुण और अर्थव्यवस्था का निर्धारण करना ही आलोचना है। अब आइए उसकी कुछ परिभाषाएं देखते हैं हम। इनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका का मत है कि आलोचना का अर्थ वस्तुओं के गुण दोषों की परख करना है, चाहे वह परख साहित्य क्षेत्र में की गई हो या ललित कला के क्षेत्र में। वर्सफील्ड आलोचना के स्वरूप को स्पष्ट करते हुए कहते हैं, आलोचना कला और साहित्य के क्षेत्र में निर्णय की स्थापना है। इसी प्रकार प्रभाववादी समीक्षक कार्लाइल ने लिखा है, आलोचना पुस्तक के प्रति उद्भूत आलोचना की मानसिक प्रतिक्रिया है। hindi के समीक्षकों में डॉक्टर श्याम सुंदर दास आलोचना के स्वरूप को स्पष्ट करते हुए लिखते हैं कि साहित्य क्षेत्र में ग्रंथ को पढ़कर उसके गुणों और दोषों का विवेचन करना और उसके संबंध में मत प्रकट करना आलोचना कहलाता है। आलोचना के कार्य और प्रभाव का विवेचन करते हुए डॉक्टर गुलाब राय ने लिखा है, आलोचना का मूल उद्देश्य कवि की कृति का सभी दृष्टिकोणों से आस्वाद कर पाठकों को उस प्रकार के आस्वाद में सहायता देना तथा उसकी रुचि को परिमार्जित करना एवं साहित्य की गतिविधि निर्धारित करने में योग देना है। आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी सत्यम शिवम सुंदरम का संविचित समुचित अन्वेषण, पृथक्करण और अभिव्यंजना को ही आलोचना मानते हैं। डॉक्टर भगीरथ मिश्र कहते हैं कि आलोचना का कार्य कवि और उसकी कृति का यथार्थ मूल्य प्रकट करना है। तो इस प्रकार इन सारी परिभाषाओं को देखकर ये निष्कर्ष निकलता है कि आलोचना में अर्थ का स्पष्टीकरण, विषय का वर्गीकरण तथा निर्णय आदि तत्वों का समावेश होता है। आलोचना का उद्देश्य लेखक और पाठक की रुचि का परिष्कार करना है। इस कार्य के लिए आलोचना इतिहास और तुलना का आश्रय लेता है, अतः उसमें पूर्ण प्रामाणिकता का समावेश भी हो जाता है। वास्तव में ये जो आचार्यों की परिभाषा और आलोचना है वो वो साहित्य के निर्माण को प्रोत्साहन तथा असत साहित्य के निर्माण का जहाँ एक ओर निराकरण करती है निराकरण करती है, वहीं वह साहित्यकारों की निरंकुशता पर भी प्रतिबंध लगाती है तथा साहित्य और पाठकों के संबंध को सामान्य भावभूमि पर प्रतिष्ठित करती है। एक्चुअली होता क्या है कि आलोचना का आलोचना शब्द सुनते ही हर कोई ये सोचता है कि इसमें आलोचना का मतलब है किसी भी चीज़ का सिर्फ दोष अनुसंधान करना, लेकिन साहित्य में आलोचना समालोचना का मतलब वो नहीं होता है, बल्कि उसके गुण और दोषों को देख का अलग अलग हम उसका विवेचन करते हैं और फिर उस पर जो आलोचक होता है वो अपने मत को व्यक्त करता है, वही है वास्तव में आलोचना। आलोचना के संबंध में कुछ ऐसी भी धारणाएँ प्रचलित हैं कि कुछ लोग रचनात्मक साहित्य के अलावा अन्य समस्त काव्य से संबंधित काव्य आलोचना की प्रतिधि परिधि में सम्मिलित कर देते हैं, परंतु वह सब वास्तव में आलोचना नहीं है। साहित्य में साहित्यानुसंधान, काव्य का इतिहास और काव्य के सिद्धांत इसमें सम्मिलित होते हैं और इसी आधार पर आलोचना के स्वरूप को तीन तत्वों से परखा जा सकता है। पहला है अनुसंधान, जिसमें अनुसंधान का कार्य, इसका जो कार्य है अनुसंधान के अंतर्गत अज्ञात तथ्यों की कोश तथा ज्ञात तथ्यों की पुनः नवीन व्याख्या जहाँ की जाती है वो इसके अंतर्गत आती है। बातों में प्रारंभ से लेकर अंत तक का निश्चित सिद्धांत नहीं रहता है, जो अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य है। तो अनुसंधान एक निश्चित धारणा को लेकर चलता है, जहाँ भी नवीन सुंदर मौलिक विशेषताएं मिले उन्हीं का स्पष्टीकरण किसी मानदंड के आधार पर किया जाता है। दूसरा है साहित्यिक इतिहास और आलोचना। इतिहास का प्रमुख ध्येय कालक्रम में लेखक और उसकी कृतियों का व्यवस्थित और स्थूल परिचय देना है। आलोचना ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को ध्यान में रखते हुए लेखक की महत्वपूर्ण कृतियों और उन कृतियों का मूल्यांकन संबंधी विवेचन, कृति की व्याख्या और उनकी विशेषताओं का स्पष्टीकरण करती है। इसके बाद तीसरा है काव्यशास्त्र और आलोचना। कुछ विद्वान काव्यशास्त्र को आलोचना का एक प्रकार मानते हैं, परंतु दोनों में अंतर है। काव्यशास्त्र समस्त काव्य में व्याप्त उसके स्वभाव, सौंदर्य, प्रक्रिया, प्रभाव आदि से संबंधित नियमों और सिद्धांतों का विश्लेषण करता है। तो आलोचना उन्हीं सिद्धांतों और नियमों को मानदंड के रूप में स्वीकार करती है और जहाँ काव्य के नियम सिद्धांत वर्गीकरण पर विचार किया जाता है वहाँ काव्यशास्त्र है, पर जहाँ कवि की कृति का मूल्यांकन होता है वहाँ आलोचना है। तो ये हुए आलोचना के तीन तत्व। और अब हम देखते हैं आलोचना का वास्तव में उद्देश्य क्या है। आलोचना का कार्य कवि और उसकी कवि का यथार्थ मूल्य प्रकट करना है। इसके लिए कृति में व्याप्त गुणों का उद्घाटन और दोषों का विवेचन करना तो आलोचक का कार्य है ही, साथ ही समाज में और अन्य कलाकृतियों के बीच उस कृति का क्या स्थान और महत्व है यह स्पष्ट करना भी आलोचना का उद्देश्य होता है। बाबू गुलाब राय के अनुसार आलोचना का मूल उद्देश्य कवि की कृति का सभी दृष्टियों से आस्वाद कर पाठकों को उस प्रकार के आस्वादन में सहायता देना तथा उनकी रुचि को परिमार्जित करना एवं साहित्य की गति निर्धारण करने में योग देना है। अर्थात आलोचना का कार्य क्या है कि वो जो कवि की कृति है उसका आस्वाद करके पाठकों को उस आस्वादन में सहायता दे, जो उसका एक मूल उद्देश्य है। जो भी कोई काव्य है या रचना है, साहित्यिक रचना है, तो उसका जो आस्वाद है वो पाठकों को कराए, ये आलोचना का कार्य होता है। और इसीलिए साहित्य साहित्य में आलोचना की आवश्यकता भी पड़ती है, क्योंकि साहित्य का जो भंडार है वो अनंत एवं विशाल है और साहित्य के प्रति पाठक में जहाँ अपरिमित जिज्ञासा और उसकी प्राप्ति की ललक होती है, वहीं पर इस तथ्य से भिज्ञ है भिन्न है कि सॉरी भिज्ञ है कि उसे पूर्ण रूप से प्राप्त करना किसी भी पाठक के लिए संभव नहीं है। जैसे हर पाठक हर सारे काव्य का आस्वाद लेना चाहता है, लेकिन वो उसको ले नहीं सकता है वो, तो उस कार्य में ये जो आलोचना है, जो आलोचक होते हैं उस कृति की के का आस्वाद जो होता है उसको पाठकों तक पहुंचाने का कार्य करते हैं, तो वहाँ पे आलोचना की आवश्यकता पड़ती है।
ऐसे में अच्छे योग्य साहित्य को चुनने में आलोचना ही मदद कर सकती है। रचनाकार का परिचय तथा उसकी रचना का संक्षिप्त ज्ञान आलोचना के द्वारा संभव है। अतः रचना का स्वयं आस्वाद कर पाठक के उस प्रकार के आस्वादन में सहायता आलोचना करती है। इतना ही नहीं, आलोचना पाठक की अभिरुचि को भी परिमार्जित कर सकती है। उस कृति के गुण दोषों के साथ उसके रचनाकार के प्रति पाठकों के मत स्थित करने में भी सहायक होती है। उत्कृष्टता का उत्कृष्टता का प्रकाशन आलोचना का कार्य है। इसके अतिरिक्त कवि प्रतिभाओं की विशेषताओं का पूर्ण उद्घाटन आलोचना करती है। एक तो कवि और कलाकार की कृति की पूर्ण व्याख्या करना, तो दूसरा उसका महत्व तथा मूल्य निरूपित करना भी आलोचना का ही कार्य है। यहाँ इसीलिए साहित्य में आलोचना की आवश्यकता होती है। आलोचक का क्षेत्र यहाँ तक माना जाता है कि व्यक्तिगत प्रभावों से लेकर तटस्थ रूप से सिद्धांतों का वो स्पष्टीकरण करे और वो इस इसके अंतर्गत ही आता है, आलोचना के अंतर्गत ही आता है। तो इस प्रकार जो आज आलोचना की अनेक पद्धतियाँ इस युग में प्रचलित हैं वो अत्यंत ही उपयोगी सिद्ध हुई हैं साहित्य के लिए। और आज हमारे सामने आलोचना का जो विकसित रूप है, शास्त्रीय, ऐतिहासिक, व्याख्यात्मक, भावात्मक, प्रभावात्मक, तुलनात्मक, मनोवैज्ञानिक आदि आलोचना के प्रकार साहित्य क्षेत्र में पाए जाते हैं। तो आज तो हमने आपको आलोचना के की परिभाषा, उसके तत्व, उसकी आवश्यकता, उसके उद्देश्य के विषय में बताया। अब अगले ऑडियो में हम उसके प्रकार की चर्चा करेंगे। धन्यवाद। जो।